Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं yes bank लिमिटेड के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो yes bank में कंटिन्यू गिरावट आ रही थी, जैसे कि हमने हमारे प्रीवियस वीडियोस में बोला था कि yes bank में भारी गिरावट आ सकती है। और हम आज वीडियो इसीलिए बना रहे हैं क्योंकि yes bank में कहीं ना कहीं एक सपोर्ट लेवल हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बट गाइस उस सपोर्ट लेवल पे काफ़ी क्रूशियल सपोर्ट लेवल है। अगर देखा जाए तो ब्रेकआउट हुआ तो बिल्कुल yes bank में बड़ी गिरावट आ सकती है। बट आपको वेट करना है गाइस, वेट करना है और लेवल्स का अगर आपने वेट कर लिया तो आपको अच्छे रिटर्न्स इसमें मिल सकते हैं। तो yes bank लिमिटेड एक तगड़ा स्टॉक था एक टाइम पे, बट अब काफ़ी सस्ता हो गया है और देखा जाए तो कंटिन्यू गिरावट है और कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ ना कुछ स्टॉक में होगा। बट आपको लेवल समझना चाहिए, कौन से लेवल पे बाय करना चाहिए। अगर आप एक शेयर होल्डर्स हो और आप सोच रहे हो सेल कर दे तो गाइस रुकिए, सेल करने से पहले वीडियो पूरा देखना, बिना स्किप किए देखो गाइस, काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस बात कर रहे हैं yes bank लिमिटेड के बारे में और देखा जाए स्टॉक में एक हमें गिरावट देखने को मिली। क्लोजिंग की बात करें बारह रुपये पचास पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी। जीरो पॉइंट दस पैसा स्टॉक नीचे की ओर गिरा था और देखा जाए zero point seventy nine percent के हिसाब से स्टॉक में गिरावट हमें देखने को मिल रही है। और गाइस वही अगर बात करें yes bank में, अब बात करेंगे चार्ट पे। तो गाइस चार्ट पे चले उससे पहले आपको एक बात बता दूं कि अगर आपने चार्ट को ध्यान से नहीं देखा तो आपको लेवल समझ में नहीं आएंगे, तो बिल्कुल ध्यान से देखना गाइस। तो चलते हैं सीधा चार्ट। तो यहाँ पर चार्ट पर हम आ गए हैं और डे वन टाइम फ्रेम पर हम बात करेंगे और कहीं ना कहीं यहाँ पर हमें लग रहा है कि स्टॉक ने सपोर्ट ले लिया है। और बिल्कुल गाइस यहाँ पर क्या एनालिसिस था हमारा, तो यहाँ पर अगर देखो तो मैंने यहाँ पर भी बाय के लिए कहा था और यहाँ पर जिन जिन लोगों ने बाय किया होगा उन्हें अच्छे रिटर्न्स मिले होंगे, क्योंकि इस लेवल पे सपोर्ट लेते हुए चल रहा था और यहाँ से इसने हाई लगा था। हाई लगाने के बाद इस लेवल पे इसने सपोर्ट लिया था, फिर स्टॉक ऊपर गया था, फिर नीचे आया। फिर यहाँ पर अगर देखो तो एक राइजिंग वेज जैसा पैटर्न बना, राइजिंग वेज जैसा पैटर्न बना और हमें मिला नीचे की ओर ब्रेकआउट। और ब्रेकआउट मिलने के बाद सडनली स्टॉक में आई एक गिरावट और यहाँ पर मैंने बोला था कि गाइस यहाँ पर अगर सपोर्ट लेता है तो ये जा सकता है ऊपर की ओर, अगर ब्रेकआउट देता है, अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो सीधा ये आएगा दस रुपये पैंतालीस पैसे के प्राइस पे। तो गाइस डिपेंड करता है अब स्टॉक में क्या होगा। तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं स्टॉक को ऊपर जाने के लिए इन लेवल्स को ब्रेक करना पड़ेगा।
कहीं ना कहीं इन लेवल्स को ब्रेक करना पड़ेगा। कुछ इस तरीके का पैटर्न यहाँ पर बन सकता है और यहाँ पर ब्रेकआउट अगर इस लेवल पे मिलता है तो बिल्कुल स्टॉक में एक बुलिशनेस आ सकती है और तब तक के लिए तो स्टॉक मुझे साइडवेज ही लग रहा है। तो अगर साइडवेज स्टॉक होने वाला है बट आपको वेट करना है इस स्टॉक कौन से लेवल पे, कहाँ पे, किस लेवल पे ऊपर जाता है और कहीं ना कहीं अच्छे मोमेंट्स आते हैं, अच्छे मोमेंट्स आते हैं तभी आपको बाय करना चाहिए। सो गाइस बढ़ते हैं अब आगे। तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक में क्या कुछ हमें देखने को मिला है। पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखो तो बढ़त ही है, तीस पैसे तक स्टॉक बढ़ा है two point forty six percent के हिसाब से। वही गाइस अगर देखा जाए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी रुपीज़ तक स्टॉक, सिक्सटी पैसे तक स्टॉक नीचे गिरा है minus four point fifty eight percent के हिसाब से। वही अगर देखा जाए सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर तो यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर दो रुपये पचपन पैसे तक स्टॉक में गिरावट है माइनस सोलह पॉइंट चौरानवे परसेंट के हिसाब से। और गाइस वही अगर देखा जाए ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे तो यहाँ पर पाँच रुपये पचास पैसे तक स्टॉक गिरा है, माइनस तीस पॉइंट छप्पन प्रतिशत यहाँ पर स्टॉक में गिरावट है। वही गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है तो स्टॉक ओपन हुआ था बारह रुपये पैंसठ पैसे के प्राइस पे, स्टॉक ने हाई लगाया था बारह रुपये सत्तर पैसे का और लो लगाया था स्टॉक ने बारह रुपये पचास पैसे का। मार्केट कैप के हिसाब से अगर देखें इकतीस पॉइंट बावन हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से बिल्कुल ये मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में आने वाला स्टॉक है गाइस। और ये अगर आगे बढ़े और देखते हैं फिफ्टी टू वीक्स का हाई और फिफ्टी टू वीक्स का लो, तो फिफ्टी टू वीक्स का हाई अगर देखा जाए तो यहाँ पर बीस रुपये पचहत्तर पैसे का हाई है और लो की अगर बात करें बाव यहाँ पर बावन वीक के लो की बात करें दस रुपये पचास पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही गाइस अगर देखा जाए रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल तो क्या कुछ है, तो रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए बारह रुपये उनसठ पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है। सेकंड रेजिस्टेंस की अगर बात करूँ बारह रुपये अठहत्तर पैसे का है और थर्ड की अगर बात करें बारह रुपये सत्तासी पैसे का दिख जाएगा। सपोर्ट लेवल्स की अगर बात करें तो बारह रुपये सैंतालीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल बारह रुपये अड़तीस पैसे का है और जो थर्ड सपोर्ट लेवल है बारह रुपये सत्ताईस पैसे का दिख जाएगा। वही गाइस अगर देखा जाए तो क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है। प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाए वन वीक का तो ज़ीरो पॉइंट एटी परसेंट के आसपास का प्राइस परफॉर्मेंस यहाँ पर प्लस में दिखाई दे देगा, बट वन मंथ का अगर देखा जाए तो यहाँ पर माइनस में आपको दिखाई दे देगा। माइनस में है minus three point forty six percent और देखा जाए थ्री मंथ्स का तो यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर प्लस में है थर्टीन पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट और ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाएगा इस तो यहाँ पर अगर देखो minus twenty nine point sixty nine percent है और देखा जाए यहाँ पर वन ईयर का तो माइनस में ही है minus eighteen point seventy seven percent और थ्री इयर्स का देखें तो minus ninety two point ninety five percent के आसपास का दिख जाएगा।
वही गाइस अब बात करते हैं ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी क्या कुछ है। तो ट्रेड वैल्यू की अगर बात करें सेवन करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल जाएगा और थ्री करोड़ के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी आपको देखने को मिल रहा है। एस्टरडे की अगर बात करें तो फाइव करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू है और टू करोड़ के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक का एवरेज इलेवन करोड़ के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और फोर करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रही है। वन मंथ का एवरेज अगर देखा जाए तो एट करोड़ के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और थ्री करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल रही है। तो गाइस ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमने डिस्कस कर ली और अब बात करेंगे हम यहाँ पर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े। तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के हिसाब से पॉजिटिवनेस यहाँ पर नज़र आ रही है, क्योंकि यहाँ पर 95 परसेंट लोगों का बिल्कुल यहाँ पर कहना है कि आप बिल्कुल इस पर बाय कर सकते हो। तो बाय कॉल है 95 परसेंट लोगों की ओर से और जो 5 परसेंट लोग जो है यहाँ पर कह रहे हैं सेल के लिए। तो सेल के लिए भी कहा जा रहा है, बाय के लिए भी कहा जा रहा है, बट डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको क्या करना है। लेवल गाइस अगर सपोर्ट ले लिया तो इस लेवल पे आप बाय तो कर सकते हो, बट आपको थोड़ा वेट करना होगा बड़े मोमेंटम के लिए। बड़े मोमेंटम का वेट करना हो तो चौदह रुपये के प्राइस को अगर एक क्रॉस कर देता है तो बिल्कुल आप बाय की ओर जा सकते हो। अब बात करते हैं रेवेन्यूज़ की। 2017 के रेवेन्यू की अगर बात करें 16,425 करोड़ का है। 2018 का रेवेन्यू यहाँ पर बीस हज़ार दो सौ अड़सठ करोड़, 2019 का उनतीस हज़ार छः सौ तेईस करोड़, 2020 का है छब्बीस हज़ार बावन करोड़ और 2021 का है बीस हज़ार उनचालीस करोड़ का रेवेन्यू। अब बात करें अगर नेट प्रॉफिट की तो net profit year on year minus में जाता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि 2017 में प्रॉफिट में था 3,340 करोड़, 2018 में भी प्रॉफिट में था 4,233 करोड़, 2019 में प्रॉफिट में दिख जाएगा यहाँ पर 1,709 करोड़ और 2020 की बात की जाए तो यहाँ पर माइनस सोलह हज़ार चार सौ तैंतीस करोड़ माइनस में है और 2021 में भी माइनस में ही दिखेगा लगभग माइनस तीन हज़ार चार सौ नब्बे करोड़। अब बात करते हैं यहाँ पर share holding pattern. Share holding pattern की अगर बात करें एफ I और डी I यहाँ पर बड़ी होल्डिंग के साथ दिख जाएंगे। और यहाँ पर अगर बात करें डी I की होल्डिंग 45.87 परसेंट की और डी एफ I की होल्डिंग है 7.92 परसेंट की और जो पब्लिक होल्डिंग है 46.21 परसेंट के आसपास की। तो गाइस शेयर होल्डिंग पैटर्न में हमने डिस्कस कर लिया और वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.